S.K. Tutorial चलिए आज हम आपको मीन डेविएशन का कुछ क्वेश्चन समझाते हैं जो कि आपको समझना बहुत बहुत जरूरी है। <clears throat> Find the mean deviation about the mean for the data this. बोला मीन डेविएशन निकालना है, मीन दिया हुआ है हमारा, ठीक है। तो सबसे पहले हमको क्या करना होगा, मीन निकालना होगा। क्या निकालना होगा, मीन। तो मीन कैसे निकलता है, पहले जितना डिजिट्स दिया है सबको क्या करेंगे हम लोग, प्लस कर देंगे। सबको क्या करेंगे, प्लस करेंगे, ओके। दूसरा, ये जो नंबर डिजिट दिया हुआ है, कितना तो डिजिट दिया हुआ है देखिए, one two three four five six seven eight. तो आप क्या करेंगे, एट पुट कर देंगे, एट पुट कर दीजिएगा। अब इस, अब क्या करना होगा, सब डिजिट को क्या करना होगा, प्लस करना होगा। सबको प्लस करने से आपका बन जाएगा एट्टी। सबको प्लस करने से एट्टी बनेगा। बाय एट, बाय एट क्यों हुआ पता है आपको, क्योंकि number of the digit how much, one two three four five six seven eight, इसलिए एट आ गया। अब इसको इससे क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, तो हम लोग का क्या आ गया, टेन आ गया, ओके। अभी जो टेन आया, अभी हमको क्या निकालना होगा, absolute value of mean, absolute value of mean निकालना होगा। दैट मीन्स जो हम लोग का वैल्यू निकला उसको इससे क्या करना होगा, माइनस करते हुए चल जाना होगा, ठीक है। जैसे टेन में से फोर गया, हाउ मच, सिक्स, टेन में से सेवन गया थ्री, टेन में से एट गया टू, टेन में से नाइन गया वन, टेन में से टेन गया जीरो, टेन में से टू गया टू, टेन में से थर्टीन गया थ्री, टेन में से सेवनटीन गया हाउ मच, सेवन। मतलब क्या है कि आपका जो टेन मीन निकला वो मीन को क्या कीजिएगा आप, इसके साथ सारा नंबर के साथ क्या करना होगा, माइनस कर देना होगा। माइनस करने के बाद आपको ये चेक करना होगा कितना आ गया, ये आ गया। अब इसको क्या कीजिएगा आप, टेन में थर्टी, हाँ ठीक, ठीक है। अभी सबको क्या करना होगा, प्लस करना होगा। प्लस करने के बाद आप यहाँ पर बाय कर दीजिएगा, how many digits, eight, eight put कर दीजिएगा, ठीक है। अभी देखिए six plus three nine, nine plus two how much, six plus three nine, nine plus two eleven, eleven twelve fourteen, fourteen seventeen twenty four. सबको प्लस करने से कितना आ रहा है, twenty four, twenty four by eight. Eight को अगर इसे डिवाइड करते हैं तो हमारा क्या आ जाएगा, थ्री। दैट मीन्स हम लोग का मीन डेविएशन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। ऐसे हमारा आंसर निकलेगा। आपको ध्यान रखना होगा मीन डेविएशन में हमेशा एक ही चीज़ का ध्यान रखना होगा, मीन डेविएशन ऑफ मीन बोलेगा, मीन डेविएशन ऑफ मीन। तो सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, मीन निकालिएगा।
मीन मीन्स जितना डिजिट दिया हुआ है सबको क्या करेंगे, प्लस कर देंगे सबसे पहले। दूसरा बाय, बाय करने के बाद हाउ मेनी डिजिट, सबसे पहले डिजिट काउंट कर लीजिएगा, one two three four five six seven eight, eight put कर दीजिएगा, ठीक है। पुट करने के बाद सबको प्लस कीजिएगा, जितना आएगा डिवाइड बाय एट करने से हमारा टेन आ गया। जो टेन आया वो टेन को क्या करेंगे, हर एक डिजिट से क्या करेंगे, माइनस करते हुए चल जाएंगे। अभी आपका मन में डाउट आ रहा होगा, जो टेन दिया हुआ है टेन माइनस फोर नहीं किया गया है, क्या किया गया है, four minus ten, four minus ten, देखिए फोर माइनस टेन किया गया। आप बोलेंगे सर फोर माइनस टेन तो माइनस सिक्स होता है, लेकिन आप यहाँ प्लस सिक्स लिखे हैं, तो ध्यान से समझिएगा यहाँ पर हम एब्सोल्यूट वैल्यू लिखे हैं। एब्सोल्यूट वैल्यू, एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब क्या होता है, जो भी अंदर का जो भी साइन होता है पहले उसको सॉल्व कर दिया जाएगा। सॉल्व करने से कितना आएगा, माइनस सिक्स एब्सोल्यूट ऐसे दे देंगे। जब इसको अगर हमको हटाना है, एब्सोल्यूट वैल्यू को जब भी हटाना होता है तो ध्यान रखिएगा, चाहे माइनस हो प्लस हो, सिर्फ नंबर बाहर में आएगा, सिर्फ क्या आएगा, नंबर बाहर में आएगा, उसको बोला जाता है एब्सोल्यूट वैल्यू। जिसके चलते हमारा जितना भी नंबर हम लोग सॉल्व करेंगे, माइनस करेंगे, तो हर एक आंसर किस में आएगा, पॉजिटिव में आएगा। दूसरा, जब हम लोग एब्सोल्यूट वैल्यू निकाल दिए, सबको प्लस कर देंगे, बाय एट कर देंगे। बाय एट करने के बाद जो आएगा वो हम लोग का क्या होगा, मीन डेविएशन ऑफ मीन हो जाएगा। ओके, ध्यान से इसको आप समझ लीजिए, आप करना चालू कीजिए, आपका हर क्वेश्चन मीन डेविएशन ऑफ मीन का क्वेश्चन ऐसे सॉल्व किया जाएगा और आपका हंड्रेड परसेंट आंसर आएगा। Thank you.